जय हिंदी। भरोसा खुदा पर है तो जो लिखा है तकदीर में वही पाओगे। भरोसा खुदा पर है तो जो लिखा है तकदीर में वही पाओगे, मगर भरोसा अगर खुद पर है तो खुदा वही लिखेगा जो आप चाहोगे। नमस्कार, जय हिंद। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं सभी नौजवान बहुत ही अच्छे होंगे और अपने एग्जाम, अपने ट्रेड की बहुत ही अच्छी शानदार तरीके से आप तैयारी कर रहे होंगे। दोस्तों, एग्जाम तक आपको इसी लगन, इसी जुनून, इसी जज्बे के साथ पढ़ाई करना है। आपका जो सपना है भारतीय सेना में जाने का, ये इस बार मेरे दोस्त ही जरूर पूरा होगा। आज की क्लास आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिन नौजवानों का एग्जाम 25 अप्रैल और 30 मई का है, आपका ट्रेड चाहे GD, tradesman, technical, nursing, SKT, TA, जो भी आपका ट्रेड है, आप सभी के लिए आज की क्लास बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। टॉप 50 वेरी वेरी जनरल नॉलेज, सामान्य ज्ञान के वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो कि फौज के पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। 50 में से मेरे दोस्त 40 प्लस का आप सभी नौजवानों को बिल्कुल राइट जवाब देना है। ओमार शीट है, ये आपको साथ में लेकर बैठना है। सभी क्वेश्चन ओमार शीट में फिलअप करना है ताकि आपकी प्रैक्टिस इतनी शानदार हो जाएगी। जब फौज का पेपर आप देने बैठोगे तो वहां पर आपको मेरे दोस्त ही घबराहट नहीं होगी। कल सैटरडे है, कल अपनी छुट्टी रहेगी। संडे को होगा आप सभी का 50 क्वेश्चनों का ब्रह्मास्त्र model test paper, जिसके अंदर जीके, जीएस, मैथ, Reasoning चारों पार्टों के टोटल 50 क्वेश्चंस का आपका टेस्ट होगा। तो जो दिन भर में नौजवान सुनेंगे, संडे शाम साढ़े सात बजे तैयार रहना ओमार शीट के साथ ही, जोश और जुनून के साथ आपकी बार फौज के पेपर को अच्छी रैंक के साथ फतेह करना है। क्लियर है? तो फाइनली शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। एक बार पुनः हिंदुस्तान के सभी नौजवानों को मेरा नमस्कार, जय हिंद। एक बार सभी नौजवान लाइक कर दीजिए और शेयर नहीं किया है तो शेयर कीजिए। हिंदुस्तान के तमाम नौजवानों के पास क्लास पहुंचनी चाहिए। क्लास बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगी आपके एग्जाम के लिए। डेफिनेट आज की इस क्लास से आपके एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन है, अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो पूछे जाएंगे वो इसी क्लास से पूछे जाएंगे। ईमानदारी से सिलेक्शन लेना है, अच्छे रैंक के साथ फौज के पेपर को फतेह करना है तो क्लास को ईमानदारी से देखना है। बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही।
फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन कहता है, स्वेज नहर किसको जोड़ती है? भूमध्य सागर और लाल सागर, बाल्टिक सागर, कैस्पियन सागर, भूमध्य और उत्तरी सागर, लाल सागर और कैस्पियन सागर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्वेज नहर किसको जोड़ती है? बहुत बढ़िया, भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है स्वेज नहर। बहुत बढ़िया, शाबाश। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ही। नेक्स्ट कहता है, संसार में ताजे पानी की सबसे बड़ी झील लेक सुपीरियर कहां पर स्थित है? संयुक्त राज्य अमेरिका, ब्राजील, कनाडा, रूस। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको बताना है सबसे बड़ी झील लेक सुपीरियर कहां पर स्थित है? ताजे पानी की झील। बिल्कुल बहुत बढ़िया, यूएसए संयुक्त राज्य अमेरिका, ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं, बहुत बढ़िया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, सवाना चारागाह कहां पाए जाते हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका, अफ्रीका, कनाडा, रूस। सवाना चारागाह कहां पाए जाते हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी अफ्रीका, इसका राइट आंसर होगा। जो क्वेश्चन नहीं आता है ईमानदारी से मेरे दोस्त नोट कर लेना, क्योंकि आसान क्वेश्चन है वो सभी राइट करते हैं, लेकिन थोड़े लेवल का जो क्वेश्चन आएगा उसे जो नौजवान सही करेगा उसका मेरिट सूची में नाम है वो सबसे पहले आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी जर्मनी में बहती है? सीन, वोल्गा, डेन्यूब, टेम्स। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्ती, बिल्कुल बहुत बढ़िया, डेन्यूब इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट कहता है, समुद्र तल से ऊपर विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? एंडीज पर्वत, हिमालय, आल्प्स, पायरनीज पर्वत। समुद्र तल से ऊपर विश्व की सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला आपको बताना है। बिल्कुल हिमालय इसका राइट आंसर होगा, एंडीज नहीं, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़ा द्वीप निम्न में से कौन सा है? ये तो फौज का फेवरेट क्वेश्चन है, डेफिनेटली आपके एग्जाम में टपकेगा। विश्व में सबसे बड़ा द्वीप आपको बताना है और सभी सोल्जर बिल्कुल राइट बता रहे हैं, ग्रीनलैंड, ऑप्शन इसका बी राइट होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, नारमेडी बीच कहाँ स्थित है? ये बताइए मेरे दोस्ती, नारमेडी बीच कहाँ स्थित है? फ्रांस, नीदरलैंड, स्पेन, सुमात्रा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी जो वर्तमान में जो एग्जाम हुए हैं उनके एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ऑप्शन इसका बी राइट होगा, Netherland, option B is right होगा। नेक्स्ट देखिए, सबसे लंबी नदी है नील, अमेजन, मिसिसिपी, मिसोरी, यांगतो क्यांग। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे लंबी नदी आपको बताना है। बहुत बढ़िया, नील इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, विश्व से बड़ा मरुस्थल कौन सा है? सहारा, गोबी, थार, टकरामकान। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल आपको बताना है। बहुत बढ़िया, सहारा ऑप्शन इसका ए जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। अपना कंपटीशन आप चेक कर सकते हैं मेरे दोस्ती। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह है कौन सा देश है? Philippines, Indonesia, Sweden, Greenland. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। संसार का सबसे बड़ा द्वीप समूह है आपको बताना है। बिल्कुल बहुत बढ़िया मेरे दोस्ती, इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा इंडोनेशिया, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट कहता है काले वन पाए जाते हैं फ्रांस में, जर्मनी में, चेकोस्लोवाकिया में, ग्रीनलैंड में। काले वन पाए जाते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, जर्मनी में पाए जाते हैं काले वन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट कहता है संसार का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वह अभिन्न अंग है नॉर्वे का, उत्तरी अमेरिका का, डेनमार्क का, कनाडा का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बहुत बढ़िया, डेनमार्क का अभिन्न अंग है, ऑप्शन इसका सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है संसार की छत किसे कहते हैं? छाप लेना मेरे दोस्ती, कोई नहीं रोकने वाला है इस क्वेश्चन को। संसार की छत किसे कहते हैं? इंदिरा स्थल, कंचनजंगा, पामीर नाट, इंदिराकोल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पामीर नाट, ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया, वाकई में आपकी तैयारी बहुत ही शानदार है। बस एग्जाम तक आपको इसी लगन, इसी जुनून, इसी जज्बे के साथ मेरे दोस्त ही पढ़ाई करना है। ये जो मौका मिला है आपको फौज के पेपर में बैठने का, ये इस बार हाथ से नहीं जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है संसार में स्वर्ण का सबसे बड़ा उत्पादक देश है ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, रूस, दक्षिण अफ्रीका। मेरे दोस्त सबसे बड़ा उत्पादक देश तो चीन है, लेकिन ऑप्शन के अंदर चीन आपको नहीं दे रखा है, तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, दक्षिण अफ्रीका। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एसएससी के अंदर एक बार वो क्वेश्चन पूछा गया है उसी अकॉर्डिंग, ठीक है, तभी इंक्लूड किया है। नेक्स्ट है संसार में सबसे व्यस्त और सबसे महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग है? उत्तर प्रशांत समुद्री मार्ग, उत्तर अटलांटिक समुद्री मार्ग, दक्षिण अटलांटिक समुद्र मार्ग, हिंद महासागर। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा मेरे दोस्तों उत्तर अटलांटिक समुद्री मार्ग। संसार में सबसे व्यस्त और सबसे महत्वपूर्ण समुद्री मार्ग है उत्तर अटलांटिक समुद्री मार्ग। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैकमोहन रेखा द्वारा अलग किए जाने वाला देश है अफगानिस्तान और पाकिस्तान, बांग्लादेश और भारत, चीन और भारत, पाकिस्तान और भारत। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। बहुत बढ़िया, मैकमोहन रेखा चीन और भारत, ऑप्शन इसका सी जो नौजवान बता रहे हैं वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंधकार में महाद्वीप है अर्थात अंध महाद्वीप या काला महाद्वीप कौन सा है ये आपको बताना है। अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, एशिया। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया, अफ्रीका इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, संसार में माइका अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक है अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, भारत। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बिल्कुल शाबाशी। ऑप्शन इसका डी जो नौजवान बता रहे हैं भारत, वो बिल्कुल राइट बता रहे हैं। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट कहता है मेरे दोस्त, इस संसार में एल्यूमिनियम का अग्रणी उत्पादक है Guinea, Jamaica, Canada, Bharat. Option E के अंदर आपको मेरे दोस्त लिखना है चीन। क्लियर है? ये आपके पास पांच ऑप्शन है, आपको बताना है संसार में एल्यूमिनियम का अग्रणी उत्पादक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मेरे दोस्ती चीन। क्लियर है? ऑप्शन इसका ई है, ये बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, संसार में स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील है Lake Victoria, Lake Michigan, Lake Baikal, Lake Superior. संसार में स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील है, बहुत बढ़िया, लेक सुपीरियर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है, किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? नॉर्वे, फिनलैंड, कनाडा, आयरलैंड। किस देश को हजार झीलों की भूमि कहा जाता है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए और सभी ने बिल्कुल करेक्ट बताया है ऑप्शन बी फिनलैंड इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक देश है भारत, पाकिस्तान, चीन, बर्मा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, चावल का सबसे बड़ा उत्पादक, बहुत बढ़िया, चीन इसका राइट आंसर होगा। बहुत बढ़िया मेरे दोस्त। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट है, विश्व में सेबों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश है। सेबों का संयुक्त राज्य अमेरिका, पाकिस्तान, भारत, चीन। विश्व में सेबों का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश, इसका भी राइट आंसर मेरे दोस्त चीन ही होगा, ऑप्शन इसका डी राइट होगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है ब्राजील, पाकिस्तान, भारत, चीन। ये बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सभी क्वेश्चन मेरे दोस्त विश्व भूगोल से आपके एग्जाम में जो पूछे जाते हैं वो क्वेश्चन है। क्लियर है? इसका राइट आंसर क्या होगा? विश्व में कॉफी का सबसे बड़ा उत्पादक देश बिल्कुल ब्राजील, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट है, करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करीबा बांध किस नदी पर स्थित है? बिल्कुल बहुत बढ़िया, जाम्बेजी नदी, ऑप्शन इसका ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में सबसे विशाल मरुभूमि कौन सी है? सहारा मरुभूमि, सार मरुभूमि, गोबी मरुभूमि, ग्रेट सैंडी मरुभूमि। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इससे पहले एक बार जितने भी हिंदुस्तान के सोल्जर देश के कोने कोने से हमें सुन पा रहे हैं, सेशन को एक बार जिन्होंने लाइक नहीं किया है लाइक कीजिए, और ईमानदारी से जिसने शेयर नहीं किया है दबा के एक बार शेयर कीजिए। आपके एक लाइक शेयर से मेरे दोस्ती हमें मोटिवेशन मिलता है कि हम अपने नौजवानों को और बेहतरीन से बेहतरीन क्लास से कंटेंट प्रोवाइड कराए, ताकि आपका जो सपना है फौज के पेपर को फतेह करने का, ये सपना आपका पूरा हो सके। एक बार दबा के महाकाल का नाम लेके लाइक ठोक दीजिए मेरे दोस्त जिन्होंने लाइक नहीं किया है। और इसका राइट आंसर ऑप्शन ए जो नौजवान बता रहे हैं सहारा मरुभूमि, उनका जीके का प्रश्न फौज के पेपर में गलत नहीं होगा। बहुत बढ़िया। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से विश्व का सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना है। क्लियर है? ऑप्शन है कनाडा, चीन, अमेरिका, रूस। विश्व का सबसे बड़ा देश क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा है? बहुत बढ़िया, रूस इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, संसार का सबसे अधिक आर्द्र महाद्वीप है। आर्द्र महाद्वीप आपको बताना है। क्लियर है? आर्द्र महाद्वीप आपको बताना है कौन सा है? एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर होगा मेरे दोस्त दक्षिण अमेरिका संसार का सबसे अधिक आर्द्र महाद्वीप है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? बॉक्साइट का बताना है, एशिया, यूरोप, चिली, ऑस्ट्रेलिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, इसका राइट आंसर क्या होगा? विश्व में बॉक्साइट का सबसे बड़ा उत्पादक देश, बहुत बढ़िया, ऑस्ट्रेलिया इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है लगभग, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे दोस्त, लगभग आपको बताना है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई है। चार ऑप्शन आपके पास है, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 8850 मीटर लगभग आपको पूछा है, करेक्ट लगभग आपको दे रखी है 8848.46 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है, एशिया की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? इंडस नदी, यांगटीसी नदी, हवांगो नदी, गंगा नदी। एशिया की सबसे बड़ी नदी आपको बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल यांगटीसी नदी, ऑप्शन इसका बी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सऊदी अरब की मुद्रा क्या है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। दिनार, रियाल, पाउंड, लीरा। सऊदी अरब की मुद्रा आपको बताना है मेरे दोस्ती। बहुत बढ़िया, रियाल इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है, भूतापीय ऊर्जा का अधिकतम प्रयोग कौन से देश में होता है? आइसलैंड, न्यूजीलैंड, रूस, जापान। भूतापीय ऊर्जा का अधिकतम प्रयोग कौन से देश में होता है? बिल्कुल बहुत बढ़िया, आइसलैंड इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मेरे दोस्तों जो क्वेश्चन नहीं आता है ईमानदारी से नोट करना है, क्लियर है? और जो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो तैयार आपके हो चुके हैं, टाइप करवा के आपको 15 अप्रैल तक एप्लीकेशन के अंदर आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। और एक पीडीएफ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों की भी प्रोवाइड करा देंगे। फिर देखते हैं ससुरा फौज क्वेश्चन कहां से उठाती है। क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ये हम आपको दावे के साथ कहते हैं, बाहर भी नहीं जाएगा अब की बार। क्वेश्चन है, थोरियम का सबसे बड़ा भंडार कौन से देश में है? America, New Zealand, Bharat, Japan. Thorium का सबसे बड़ा भंडार आपको बताना है। बहुत बढ़िया, भारत इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। थोरियम का सबसे बड़ा भंडार है, ऑप्शन इसका सी राइट होगा। नेक्स्ट है मेरे दोस्त, रैंड किस देश की मुद्रा है? रैंड किस देश की मुद्रा है? नामीबिया, ईरान, रोमानिया, नॉर्वे। ये बताइए मेरे दोस्त, रैंड किस देश की मुद्रा है? तो इसका राइट आंसर होगा नामीबिया, ऑप्शन इसका ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे लंबी मध्य द्वीपीय रेल कौन सी है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छी तरीके से चारों ऑप्शनों को रीड कीजिए, उसके बाद इसका राइट आंसर बताइए। विश्व में सबसे लंबी मध्य द्वीपीय रेल कौन सी है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ट्रांस साइबेरियन रेलवे, ऑप्शन इसका बी मेरे दोस्ती राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट है, भूमध्य रेखा निम्न में से किस देश से होकर नहीं गुजरती है? प्रश्न को लास्ट में पूरा पढ़ना मेरे दोस्त ही, नहीं गुजरती है आपको पूछा है। ऑप्शन है आपके पास केनिया, मैक्सिको, इंडोनेशिया, ब्राजील। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा मैक्सिको। ऑप्शन इसका बी राइट होगा, नोट कर लेना, भूमध्य रेखा है यह मैक्सिको से होकर नहीं गुजरती है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट है क्यूबा किसका सबसे बड़ा उत्पादक है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, बिल्कुल बहुत बढ़िया। क्यूबा ऑप्शन इसका बी राइट होगा, चीनी, ऑप्शन बी इसका राइट होगा। नेक्स्ट है विश्व के किस देश में चाय का सबसे अधिक पैदावार होती है? श्रीलंका, चीन, भारत, ब्राजील। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व के किस देश में चाय की सबसे अधिक पैदावार होती है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चीन। मेरे दोस्त चीन इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। बात करते हैं नेक्स्ट की। नेक्स्ट है अभी तक ज्ञात विश्व का सबसे बड़ा तेल रिजर्व कहाँ है? Venezuela, Saudi Arab, Iran, Iraq. ये बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या होगा? अभी तक ज्ञात विश्व का सबसे बड़ा तेल रिजर्व कहाँ है? वेनेजुएला इसका राइट आंसर होगा मेरे दोस्तों, ऑप्शन इसका ए राइट होगा, ध्यान रखना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ भी। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा देश मुख्य तांबा उत्पादक देश है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। इसका राइट आंसर क्या होगा? मुख्य तांबा उत्पादक देश वेनेजुएला, सऊदी अरब, ईरान, रूस। यहां पर एक ऑप्शन आपको और लिखना है मेरे दोस्ती, वो आपको लिखना है चिली। क्लियर है? पांच ऑप्शन आपके पास है, आपको बताना है मुख्य तांबा उत्पादक देश कौन सा है। बिल्कुल चिली इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है? तांबा उत्पादक देश है चिली, नोट कर लेना मेरे दोस्त। नेक्स्ट है पृथ्वी पर सबसे शुष्क स्थान कौन से देश में है? Kenya, Chile, Congo, Libya. शुष्क स्थान आपको बताना है पृथ्वी पर सबसे शुष्क स्थान कौन से देश में है, तो चिली इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। नोट करते चलना है मेरे दोस्त। नेक्स्ट है कोकोवा के उत्पादन में कौन सा देश सबसे आगे है? कोकोवा के उत्पादन में कौन सा देश सबसे आगे है? अच्छा और हाई लेवल का क्वेश्चन है, ऑप्शन इसका सी राइट होगा, आइवरी कोस्ट। नेक्स्ट है मेरे दोस्त, निम्न में से एड्रियाटिक की रानी किसे कहा जाता है? एड्रियाटिक की रानी किसे कहा जाता है? अगर 28 मार्च को क्वेश्चन आएगा, अगर 28 मार्च का जो पेपर हुआ था, अगर वैसा मेरे दोस्त पेपर आएगा तो ऐसे क्वेश्चन जरूर आपको देखने को मिलेंगे। अगर वैसा पेपर हमारे अकॉर्डिंग नहीं आना चाहिए, फिर भी गलती से आ सकता है, रिस्क नहीं लेना चाहेंगे। ऑप्शन इसका ए राइट होगा, वेनिस।
नेक्स्ट, विश्व की सबसे लंबी रेल लाइन किन शहरों को जोड़ती है? न्यूयॉर्क तथा सिएटल, लेनिनग्राद तथा व्लादिवोस्तोक, तिरुवनंतपुरम तथा व्लादिवोस्तोक, परत तथा सिडनी। विश्व की सबसे लंबी रेल लाइन किन दो शहरों को जोड़ती है? ऑप्शन इसका होगा बी राइट होगा भाई, ऑप्शन इसका बी राइट होगा, लेनिनग्राद तथा व्लादिवोस्तोक। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट निम्न में से कौन सा इराकी शहर टिग्रिस नदी के किनारे बसा हुआ है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बगदाद, मोसुल, किरकुक, बसरा, ये बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और कल हमारी छुट्टी रहेगी और संडे का होगा, ध्यान रखना आपका बहुत ही शानदार पूरे 50 क्वेश्चनों का model test paper. और आप सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है कि अब आपके एग्जाम तक डेली आपका 50 क्वेश्चनों का हम model test paper start करें या नहीं, सभी को कमेंट करना है। देखते हैं कितने कमेंट है वो आपके आते हैं क्लास में, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल बगदाद इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए। और जो नौजवान डेली model test paper करना चाहता है अपने एग्जाम तक, चाहे आपका 26 जून का हो, चाहे 30 मई का हो, चाहे 25 अप्रैल का हो, डेली model test paper है वो Army Study application में डेली टेस्ट पेपर है, ये मॉर्निंग में 9 बजे अपलोड हो जाता है। नेक्स्ट है, मध्य रात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाने वाला देश कौन सा है? स्वीडन, नॉर्वे, जर्मनी, फिनलैंड। ये बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर क्या होगा मेरे दोस्त? बिल्कुल बहुत बढ़िया, नॉर्वे इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, स्वेज नहर किस देश में स्थित है? Sweden, Norway, Egypt, Finland. Suez नहर किस देश में स्थित है ये आपको बताना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल इजिप्ट, मिस्र इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है, land of the golden pagoda किसे कहा जाता है? Myanmar, Norway, Japan, Finland. ये बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और गया एआरओ के जितने भी नौजवान हैं उनका जो मेडिकल है वो मई के अंदर होगा। तो गया के जितने भी नौजवान हैं वो सभी नौजवान अभी सस्पेंस के अंदर है कि हमारा एग्जाम 30 मई को होगा या 26 जून का होगा, तो वो सभी नौजवान अभी घर पे बैठे हैं, बिल्कुल भी वो किसी भी कोचिंग से तैयारी नहीं कर रहे हैं। मेरे दोस्ती ध्यान रखना, ये जो मौका मिला है ये वापस आपको नहीं मिलेगा। फौज है ये ध्यान रखना, 20 मई को मेडिकल है तो 30 मई ध्यान रखना एग्जाम डेट आपको दे सकते हैं, इसलिए भ्रम में बिल्कुल भी नहीं रहना है। कंप्लीट कोर्स है ये आपको मेरे दोस्ती अभी से करना स्टार्ट कीजिए। आप चाहे जहां पर भी है वहां पर अगर ऑफलाइन कोचिंग है तो उसमें एडमिशन लीजिए, ऑफलाइन अगर आप नहीं ले सकते तो अपना Army Study application है उसके अंदर बढ़िया शानदार बिल्कुल आर्मी के अकॉर्डिंग आपको टीचर है वो पढ़ा रहे हैं। 30 मई का बेंच स्टार्ट है और वो 30 मई वाला ध्यान रखना, अगर एग्जाम गया वाले अगर 26 जून को भी होता है तो उसी बेंच की डेट है वो बढ़ जाएगी, वो 26 जून तक चलेगा, ठीक है। तो आपको किसी भी भ्रम में, किसी भी डाउट में नहीं रहना है। ये फौज है, पेपर कभी भी करवा सकती है, इसलिए अपना कंप्लीट कोर्स टीचरों के साथ आप कीजिए मेरे दोस्ती, सिलेक्शन में दिक्कत नहीं आएगी। और डेली आपका model test paper होता है, उसे भी सोल्व कीजिए। इसका राइट आंसर बताइए मेरे दोस्त फटाक से। बहुत बढ़िया, म्यांमार इसका राइट आंसर होगा, वेरी इंपॉर्टेंट है, छाप लेना मेरे दोस्त, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एशिया के सबसे बड़े मरुस्थल का नाम बताइए। थार, गोबी, टकला मकान, काराकुम। एशिया के सबसे बड़े मरुस्थल का नाम बताइए मेरे दोस्त। बहुत बढ़िया, गोबी इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी। सभी नौजवान अब ईमानदारी से बताएंगे आप इन 50 में से मेरे दोस्ती 40 प्लस के या 35 प्लस के आप सभी नौजवानों के बिल्कुल राइट जवाब होना चाहिए। और एग्जाम तक और रात और दिन एक कर दीजिए मेरे दोस्तों। ये जो वक्त आपको मिला है फौज के पेपर में बैठने का, ये वक्त मेरे दोस्त वापस नहीं आएगा, ये मौका हाथ से नहीं जाना चाहिए। बहुत सारे नौजवान जिनकी पहली या लास्ट भर्ती है, ये वक्त मेरे दोस्ती वापस नहीं आएगा। झोंक दे खुद को इस आग में, यही आग आपको हीरा बनाएगी। अभी आपको कोई नहीं जानता होगा, लेकिन जिस दिन अभी आप देख रहे हैं सेंटर का रिजल्ट आ रहा है, लेकिन जिसका उसमें नाम आ रहा है ना मेरे दोस्त, पूरा हिंदुस्तान उसको जानने लग गया है। इसलिए मेहनत कीजिए जोश और जुनून के साथ। सभी नौजवान भारत माता का जयकारा लगाएंगे, एक साथ बोलेंगे भारत माता की जय। तो मिलते हैं आपको संडे शाम 7:30 बजे ब्रह्मास्त्र model test paper के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।